Hey friends, welcome here. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे और तरक्की कर रहे होंगे। आज की रीडिंग है हमारी आपके क्वेश्चन के आंसर्स yes और नो, या फिर एंजल गाइडेंस, या फिर कुछ भी जो डिवाइन यूनिवर्स, angels या फिर जिनमें भी आप बिलीव करते हो वो आपको बताना चाहते हैं, आपको कहना चाहते हैं। आपको क्या करना है, आपको कोई भी क्वेश्चन अपने माइंड में सेट करना है, कुछ सेकंड के लिए मेडिटेशन करना है, लेकिन उस क्वेश्चन के साथ एक टाइम फ्रेम भी सेट करना है। 2 weeks, 2 days, 2 months, 3 months, ऐसे कुछ वीक्स सेट कर सकते हो, कुछ मंथ्स सेट कर सकते हो, कुछ डेज सेट कर सकते हो। Then angels आपको गाइड करेंगे कि उस टाइम में आपका काम होगा या नहीं होगा, नहीं होगा तो क्यों नहीं होगा एंड आपको क्या करना चाहिए। ये रीडिंग होगी आप लोगों के birthday month से। जिनका बर्थडे जनवरी में आता है उनके लिए 1 कार्ड होगा, फिर फरवरी में जिनका बर्थडे आता है उनके लिए 1 कार्ड होगा। अगर आप औरों के लिए भी क्वेश्चन सेट करना चाहते हो तो उनके birthday month चूज़ करके भी आप एक क्वेश्चन पुट ऑन करके एक टाइम फ्रेम सेट करके चेक कर सकते हो। और अगर किसी को अपना birthday month ही नहीं पता, that means बहुत सारे लोग होते हैं जिनको बर्थडे नहीं पता होता कि कब होता है, तो उनके लिए एक लास्ट में कलेक्टिव रीडिंग भी होगी। सो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स angels देने को रेडी हैं। विदाउट वेस्टिंग मच टाइम चलते हैं रीडिंग की ओर। तो जिनका भी birthday month जैन है, जनवरी है, उनके लिए angels क्या कहना चाहते हैं? अबंडेंस। आपके क्वेश्चन का आंसर yes है। आपके लाइफ में अबंडेंस आ रही है, स्टेबिलिटी आ रही है, बैलेंस आ रहा है, हैप्पीनेस आ रही है, प्रॉस्पेरिटी आ रही है, काफ़ी इंजॉय आ रहा है। So may God bless you and congratulations. जिनका birthday month है फरवरी, ओम नमः शिवाय। अब देखते हैं जिनका birthday month है फरवरी, उनके लिए क्या आंसर है। पीसफुल रेजोल्यूशन। आपके कन्फ्लिक्ट्स, आपके लाइफ में प्रॉब्लम्स, आपकी लाइफ की जो समस्याएं हैं उनके समाधान निकलने जो आपने टाइम फ्रेम सेट किया है उसमें हो जाएंगे। आपको तसल्ली मिलेगी, आपको रिलैक्स मिलेगा, आपको कंफर्ट जोन मिलेगा। आप मेडिटेशन कंटेम्पलेशन करते रहिए, आपके लिए भी आंसर yes है। अब जिनका birthday month मार्च है, ओम नमः शिवाय, ओम साई राम, तो आपके लिए है let go का कार्ड। आपके लिए मे और मे not be answer है। वो काम उस टाइम फ्रेम में हो भी सकता है और नहीं भी, और अगर उस टाइम फ्रेम में नहीं भी होता है तो बाद में डेफिनेटली होगा, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, आपको नेगेटिव सिचुएशन को let go करके, जो चीज़ें अभी आपके लिए वर्क नहीं कर रही, जो सिचुएशन आपको पेन दे रही है उसको let go करके जो आपके लिए वर्क कर रही हैं उन पे वर्क करना है, मैनिफेस्टेशंस करना है, then definitely आपका काम जल्दी होगा। May God bless you.
Now one card for April, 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 जिनका birthday month अप्रैल है, तो देखते हैं आपके लिए क्या आया है। Take action, take action, that means आपका आंसर yes है। आपके लाइफ में जिस एक्शन का आप वेट कर रहे हैं, कॉल, टेक्स्ट मैसेज या किसी स्ट्रॉन्ग एक्शन का, किसी ईमेल का, किसी कॉन्ट्रैक्ट का, किसी प्रपोजल का, तो डेफिनेटली वो आएगा आपके टाइम फ्रेम सेट में, ठीक है। और अगर आप किसी एक्शन को लेने के बारे में सोच रहे हो तो डिवाइन कह रही है कि अब आपको ले लेना चाहिए। अब हम चेक कर रहे हैं कि जिनका birthday month मई है, मई है, आपके लिए क्या आया है। Let's check. Remain positive. आपके लिए क्या है मैं बताती हूँ। अगर आप लोग पॉजिटिव हैं, अगर आप लोग पॉजिटिव हैं तो आपके लिए आंसर yes है, और अगर आप बहुत नेगेटिव और लो फील कर रहे हैं तो आपके लिए आंसर नो है। That means उस टाइम फ्रेम में चीज़ें नहीं होंगी। तो एडवाइस ये है कि आप जितना पॉजिटिव रहें उतना बेहतर है। चेक करते हैं जिनका birthday month जून है, angels बताइए उनके लिए क्या मैसेज है। Ask for help from others, ठीक है। आपका काम थोड़ा डीले में बनेगा, जो टाइम फ्रेम आपने सेट किया है उसमें बनने की पॉसिबिलिटी थोड़ी कम है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि कोई आपकी हेल्प कर सकता है या फिर angels आपकी हेल्प कर सकते हैं, डिवाइन गॉड आपकी हेल्प कर सकते हैं, कोई पर्सन, कोई आपके घर के बड़े, कोई astrologer, न्यूमरोलॉजर, कोई वास्तु, कोई टारो आपकी हेल्प कर सकते हैं, कोई आपके एल्डर सिबलिंग्स आपकी हेल्प कर सकते हैं, फ्रेंड्स आपकी हेल्प कर सकते हैं, तो उनकी सलाह, मशवरा और हेल्प लेने में आप लोग हेजिटेट ना करें, ठीक है। तो जिनका जून का है तो आपका मे और मे not भी है। अगर आपको किसी अच्छे पर्सन की हेल्प मिल जाती है then definitely आपकी थिंग्स बेटर हो सकती हैं, और हेल्प लेते वक्त आप लोग हेजिटेट ना हो, ठीक है। अब जिनका जुलाई है, ओम साई राम, देखते हैं जुलाई का क्या आया है। अपॉर्चुनिटी, अ बिग यस। आपकी लाइफ में नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, प्रपोजल्स आ रहे हैं, अबंडेंस आ रही हैं, थिंग्स की नई शुरुआत हो रही है एंड काफ़ी ज़्यादा हैप्पीली लाइफ आप आगे स्पेंड करेंगे। तो आपके लिए बिग यस है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगस्त के लिए चेक करते हैं जिनका birthday month अगस्त है उनके लिए क्या कार्ड है। फॉरगिवनेस, आपके लिए मे और मे not भी आंसर है, उस टाइम फ्रेम में हो भी सकता है और नहीं भी। अगर उस टाइम फ्रेम में नहीं होता तो बाद में हो जाएगा, लेकिन कुछ लोगों से आपको माफ़ी मांगने की ज़रूरत है और कुछ लोगों को माफ़ कर देने की ज़रूरत है। ये गाइडेंस आपके लिए, please follow this and may God bless you.
And सितंबर के लिए वन कार्ड, जिनका birthday month सितंबर है, आपके लिए है कॉम्प्रोमाइजेस। That means आपके लाइफ में स्ट्रगल अभी रहेगा, एकदम से हैप्पीनेस नहीं आएगी, कुछ कंप्रोमाइजेस, कुछ अप्स एंड डाउन चलेंगे, लेकिन स्टिल आपकी लाइफ पहले से बेटर होगी, बैलेंस होगी। अभी की yes तो नहीं है, बट चीज़ें पहले से बेटर होनी शुरू हो जाएंगी। Okay, may God bless you. Now जिनका birthday month अक्टूबर है उनके लिए one card, get more information. जिनका भी birthday month अक्टूबर है, डिवाइन आपको कहना चाहती है कि आपके काम जो है या आपकी सिचुएशन जो है पहले से बेटर होगी, और हो सकता है कई लोगों के लिए yes भी हो जाए, ठीक है, yes भी हो जाए, लेकिन आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि उस चीज़ के बारे में, उस सिचुएशन के बारे में, उस पर्सन के बारे में, उस प्रपोजल के बारे में आपको और इन्फॉर्मेशन प्राप्त करनी है। ऐसा ना हो कि लैक ऑफ इन्फॉर्मेशन की वजह से आप कोई रॉन्ग डिसीजन ले लो, राइट। तो ये अक्टूबर के लिए है। Now one card for November, जिनका birthday month नवंबर है। Ask your angels. आपके लिए मे और मे not भी है। डिवाइन आपको कहना चाहती है कि आप अपनी इंट्यूशन को सुनो, angels से पूछो। अगर वहाँ से आंसर yes आता है then definitely आपका काम उस टाइम फ्रेम में हो जाएगा, अदरवाइज डिले और पोस्टपोन हो सकता है। And now one card for December, be assertive. Wow, आपके लिए yes है, लेकिन उन लोगों के लिए yes है जो काफ़ी पॉजिटिव हैं, और अगर आप लोग पॉजिटिव नहीं हैं तो पॉजिटिव बन जाइए। अब हम चेक कर रहे हैं कलेक्टिव रीडिंग, जिनको अपना birthday month नहीं पता उनके लिए क्या कार्ड है। तो उनके लिए कार्ड है the situation will improve. तो आपके लिए ना yes का कार्ड है ना नो का कार्ड है, पहले से सिचुएशन बेटर हो जाएगी ये कार्ड है, राइट। आप अपने प्रेयर्स, मैनिफेस्टेशंस कंटिन्यू रखिए। May God bless you. Thank you so much for watching. If you like this video, don't forget to thumbs up and share this in your group. For more clarity, you can book your personal paid readings too, जिसकी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Bye for now, have a good day, take care.